राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव sachin pilot बुधवार को लखनऊ पहुँचे। ऐसे में इस दौरान मीडिया से बात करते हुए पायलट ने गौतम अडानी और सेबी के अध्यक्ष के बीच रिश्तों को लेकर हिंडनबर्ग रिपोर्ट के खुलासे के बाद केंद्र सरकार ने जो रुख अपनाया है उसको लेकर Modi सरकार को घेरा। पायलट बोले, सरकार इस पूरे मामले पर चुप्पी साध कर पीछा छुड़ाने में जुट गई है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. Pilot बोले, जब पहली बार अडानी ग्रुप का नाम सामने आया था तब सरकार ने इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच करने की बात कही थी। इसकी जांच करने की जिम्मेदारी सेबी को सौंपी गई थी। कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी जिसमें अडानी ग्रुप में सेबी के चेयरमैन की इन्वॉल्वमेंट सामने आई है। जो आरोप लगे थे, जिन संस्था को जांच पड़ताल करनी थी वही संदिग्ध है, तो जांच रिपोर्ट क्या होगी? ऐसे में हम लोग ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जेपीसी के माध्यम से जांच कराने की मांग कर रहे हैं, जिससे इस पूरे मामले में जो भी तथ्य हो वहां तक पहुंचा जाए। पायलट आगे बोले, पीएम कहते हैं दस वर्षों में कोई घोटाले नहीं हुए, अगर जांच ही नहीं होगी तो कैसे पता चलेगा कि घोटाला हुआ है या नहीं। अपनी सरकार पर लगे आरोपों की जांच करने के बजाय ED, CBI जैसी संस्थाओं को सिर्फ विपक्ष की पार्टियों को दबाने के लिए प्रयोग करते हैं। चुनाव को किस तरह से प्रभावित किया जाए इसके काम में लगे रहते हैं। पीएम मोदी जांच तो करवाएं तब घोटाले आएंगे सामने। आज Modi सरकार केवल विपक्ष की आवाज दबाओ, विपक्ष के सीएम को जेल भेजो और विपक्ष को बदनाम करो के लिए ही ED और CBI से जांच करवाते हैं। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।